The Kerala story पर पश्चिम बंगाल सरकार की तरफ से लगाई गई रोक को supreme court ने हटा लिया है। कोर्ट ने फिल्म के निर्माताओं को भी एक नया डिस्क्लेमर लगाने को कहा है। साथ ही साथ चीफ जस्टिस ने कहा है कि अगली सुनवाई से पहले वो भी इस फिल्म को देखेंगे। लीगल विद सहगल के इस वीडियो में इसी मामले की बात। वीडियो में मैं आपको सिलसिलेवार तरीके से फिल्म और उससे जुड़ी कानूनी लड़ाई के बारे में बताऊंगा। फिल्म केरल की उन हजारों लड़कियों की कहानी कहने का दावा करती है जिन्हें संगठित लव जिहाद गैंग ने अपना शिकार बनाया और इन हिंदू और ईसाई लड़कियों का धर्म परिवर्तन कर दिया गया। उन्हें आतंकी संगठन आईएसआईएस की गतिविधियों में हिस्सा लेने के लिए भारत से बाहर भेज दिया गया। फिल्म की रिलीज से पहले ही जब इसका टीजर यूट्यूब और इंटरनेट पर आया तो उसे लेकर विवाद शुरू हो गया। फिल्म पर रोक लगवाने के लिए कई याचिकाकर्ताओं ने मद्रास और केरल हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया। इसमें जमीयत उलेमाए हिंद, कुर्बान अली समेत कई याचिकाकर्ता शामिल थे, लेकिन दोनों ही हाईकोर्ट ने फिल्म की रिलीज को रोकने से मना कर दिया। 6 मई को फिल्म पूरे देश में रिलीज हुई और बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन करने लगी, लेकिन 8 मई को पश्चिम बंगाल सरकार ने अपने यहां फिल्म पर रोक लगा दी। यह कहा कि इस फिल्म को दिखाने से राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति बिगड़ जाएगी। इसके खिलाफ निर्माता supreme court पहुंचे और तमिलनाडु में भी डी फैक्टो रोक, यानी कि औपचारिक रोक न होने के बावजूद फिल्म को ना दिखाए जाने के खिलाफ भी उन्होंने अपनी बात supreme court में रखी। दरअसल तमिलनाडु में भी कई सिनेमाघरों में यह फिल्म रिलीज हुई थी, लेकिन यह कहा जाता है कि सरकार और दूसरे राजनीतिक लोगों के दबाव में सिनेमाघर मालिकों ने फिल्म को दिखाना बंद कर दिया। supreme court ने इस मामले को सुनते हुए पिछले हफ्ते तीखी टिप्पणी भी की थी दोनों राज्य सरकारों पर, और दोनों राज्य सरकारों ने supreme court में अपना जवाब दाखिल किया था। पश्चिम बंगाल सरकार ने कहा था कि खुफिया रिपोर्ट उसे मिली थी कि राज्य में हिंसा भड़क सकती है, अतिवादी गुट जो हैं आपस में भिड़ सकते हैं, इसलिए ये रोक लगाई गई है। पश्चिम बंगाल सरकार ने यह भी कहा था कि फिल्म में तथ्यों को गलत दिखाया गया है। ऐसी तमाम बातें पश्चिम बंगाल सरकार ने कही और तमिलनाडु सरकार ने कहा कि उसने कोई रोक नहीं लगाई है, फिल्म का प्रदर्शन कमजोर था, उसे दर्शक नहीं मिल रहे थे, इसलिए सिनेमाघरों ने खुद फिल्म को हटा दिया। इस मामले पर आज chief justice D Y Chandrachud, justice P S Narasimha और जस्टिस जे बी पारडीवाला की बेंच ने सुनवाई की, जहां की फिल्म निर्माताओं की तरफ से वरिष्ठ वकील हरीश साल्वे ने पश्चिम बंगाल सरकार के दावों पर तीखी टिप्पणियां की। उन्होंने कहा कि 12-13 लोगों के बयान दर्ज करा लिए राज्य के खुफिया विभाग ने और ये कह दिया कि फिल्म अच्छी नहीं है, फिल्म से हिंसा भड़क सकती है और ये रोक लगा दी गई। जबकि जब सेंसर सर्टिफिकेट मिल जाता है किसी फिल्म को तो राज्य सरकार रोक नहीं लगा सकती है। supreme court कई फैसलों में ऐसा कह चुका है। पश्चिम बंगाल की तरफ से पेश अभिषेक मनु सिंघवी ने इसका बचाव करने की कोशिश की और उन्होंने कहा कि जब हिंसा भड़कने का डर हो तो रोक लगानी ही पड़ती है। लेकिन चीफ जस्टिस इस बात से सहमत नजर नहीं आए। उन्होंने कहा लॉ एंड ऑर्डर यानी कानून व्यवस्था राज्य सरकार की जिम्मेदारी है। अगर आपने किसी एक जिले में रोक लगाई होती तो बात समझ में आती थी, लेकिन आपने तो पूरे राज्य में रोक लगा दी। आप जो बात कह रहे हैं उसमें कोई दम नजर नहीं आता, हम इस रोक को हटा रहे हैं। तमिलनाडु सरकार के बारे में supreme court ने कहा कि आपका यह कहना है कि आपने रोक नहीं लगाई, लेकिन याचिकाकर्ता कह रहा है कि फिल्म को दिखाने के लिए दबाव बनाया गया सिनेमाघर मालिकों पर कि वो फिल्म को न दिखाएं, तो ऐसा कोई दबाव कोई भी न बनाए, ये आप सुनिश्चित करें। सरकार या सरकार से जुड़े लोग भी ऐसा दबाव ना बनाएं और जो सिनेमाघर फिल्म को दिखाना चाहते हैं उन्हें सुरक्षा मिले। इस बीच जमीयत उलेमाए हिंद, कुर्बान अली जैसे याचिकाकर्ताओं के लिए पेश कपिल सिब्बल, हुजैफा अहमदी जैसे वकीलों ने बोलना शुरू किया। उन्होंने कहा हमने रोक की मांग की थी लेकिन दो हाईकोर्ट ने मना कर दिया, हमारी भी बात को सुना जाए। चीफ जस्टिस ने कहा आपकी बात को जुलाई में हम सुनेंगे, 18 जुलाई को सुनवाई करेंगे और आप ये जो दावा कर रहे हैं कि फिल्म में बहुत सारी कमियां हैं, इसमें मुस्लिम समुदाय के बारे में गलत बातें दिखाई गई हैं, इसको सुनिश्चित करने के लिए अगर जरूरी लगा तो हम फिल्म को देखेंगे भी। यानी अगली सुनवाई से पहले चीफ जस्टिस इस फिल्म को देख सकते हैं। जमीयत के वकील हुजैफा अहमदी ने कहा कि इतना लंबा समय नहीं लगाया जाना चाहिए, हो सके तो जज इसी सप्ताहांत में यानी इसी वीकेंड में शनिवार या रविवार को फिल्म को देखें ताकि कम से कम इसे ओटीटी पर रिलीज होने से रोका जा सके। लेकिन जजों ने इस पर कोई टिप्पणी नहीं की, कहा कि जुलाई में मामले को आगे सुना जाएगा, हम पश्चिम बंगाल की रोक को हटा रहे हैं, तमिलनाडु सरकार को सिनेमाघरों को सुरक्षा देने का निर्देश दे रहे हैं और अगली सुनवाई मामले की जुलाई में की जाएगी, उससे पहले जरूरी लगा तो जज भी इस फिल्म को देखेंगे। साथ ही साथ एक बात और चीफ जस्टिस ने कही फिल्म के निर्माताओं से कि बत्तीस हजार लड़कियों के गायब होने का उनका जो दावा है, जिसके बारे में वो खुद कह रहे हैं कि कोई आंकड़ा उनके पास नहीं है, तो एक नया डिस्क्लेमर वो फिल्म में लगाएं। उस डिस्क्लेमर में यह लिखा जाए कि बत्तीस हजार लड़कियों के गायब होने और धर्म परिवर्तन कर लेने का जो आंकड़ा फिल्म में दिखाया गया है, इसका कोई पुख्ता आधार नहीं है। supreme court ने कहा है कि 20 मई को शाम 5 बजे से पहले यह डिस्क्लेमर भी फिल्म में लगा दिया जाए।